हेलो फ्रेंट्स, वैलकम बैक टो में चानल, तो आज मैं फिर से एक नया रिव्य वीडियो लेकर के आई हूँ, जो है कोईरा डी टैन स्क्रब, तो ये वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपस रिक्वेस्ट है कि प्लीज आप मेरे चानल को सब्सक्राइब कर लेजे और व प्रोड़क्ट इस पेसली में के लिए है और ये एक डी टैन स्क्रब है, मतलब ये स्कीन पे से टैन को रिमूब करने में हल्प करता है और इसमें टुवेल प्रीसियस और रेर इंग्रीडियन्ट यूज किये गये हैं, जो फाइन लाइन्स को स्मूथ करता है, न्यू सेल्स ग्रोथ करेगा, प्रोमोट करेगा और इसमें आयरुवेद बेस्ट फॉर्मूला भी है, जो इसकीन को प्राइट करता है, और इसमें अलमंड रीचीन, वाइटमिन E and D भी है, जो इसकीन को नरिस करने में हल्प करेगा, और पल्यूटेंट इम्पॉरिटीज को भी एक्सप ग्राम की, और ये ओनलाइन वेबसाइट पे इसली अवलेबल है, आप इसे एमजोन या परपल डॉट कॉम से ले सकते हैं, इसकी प्राइस फ्लक्टुएट हमेशा होते ही रहती है, और अगर इसकी पैकेजिंग की बात करें, तो ये प्लास्टिक ट्यूब की पैकेजिंग में आता है, फ्लिप टॉप कैप के साथ, जो काफी टाइट है, तो पैकेजिंग वाइज काफी अच्छी है, इसकी टेक्शर क्रीम बेस्ट है, थिक कंसिस्टेंसी की, और ग्रैनुल्स बहुत ही छोटे छोटे से हैं, बिल्कुल फाइन पार्टिकल्स हैं, जो काफी माइल् नहीं है, तो आपको ये स्क्रब का बस थोड़ा सा एमाउंट लेना है, पूरे फेस के लिए, क्योंकि ये क्रीम टेक्शर की है, तो थोड़ा सा ही एमाउंट लेने से पूरे फेस पे अच्छे से स्प्रेड हो जाता है, और इसे फेस पे लगाते ही, थोड़ी कुलिंग संस से फील होती है और जब आप इससे रिमूव करेंगे तो ये संसेशन चली जाती है तो आपको ये स्क्रब को अपने क्लीन फेस पे अपलाई करना है फेस को वास करके और वेट फेस पे ही ये स्क्रब को अपलाई करके 2-3 मिनट्स के लिए सर्कुलर मोशन में मसाज करना है फिर 5-10 minutes के लिए ऐसे ही छोड़ देना है उसके बाद फिर face को अच्छे से normal water से wash out कर लेना है और ऐसा आप wick में 2-3 times कर सकते हैं या आप इसे alternative day में भी use कर सकते हैं क्योंकि ये बहुत ही mild scrub है तो ये skin के लिए बिल्कुल भी harsh नहीं होगी तो ये scrub skin को deeply clean कर देता है skin से सारी impurities, dirt, dust, dead skin को remove कर देता है साथी साथ ये excess oil को भी remove करता है और ये tanning के लिए तो effective है ही sun के वज़े से जो skin dark हो जाती है, tan हो जाती है उसे भी ये remove करने में काफी helpful है तो ये scrub all skin type के लिए suitable है चाहे skin dry हो या oily हो या combination हो इसे कोई भी use कर सकता है और क्योंकि इसे use करने के बाद skin बिल्कुल भी dry या stretchy feel नहीं होती है in fact कि skin को soft smooth बना देता है, skin को deeply nourish करता है तो overall ये scrub आप use कर सकते हैं, tanning के लिए काफी mild scrub है तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को ज़रू like करें और save करें और subscribe करना ना भूले तब तक के लिए thank for watching, मिलतु हूँ में नेक्स वीडियो पर, take care, bye bye